अस्सलाम वालेकुम जी। So we are done with the business card template. इसके बाद हम अपने कार्ड को इस टेम्पलेट के अंदर डिज़ाइन करते हैं। तो वापस हम अपने स्केच की तरफ जाते हैं और हमने यहाँ पे इस स्केच को मार्क किया था। इस स्केच को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको मैं कंट्रोल सी कर रहा हूँ और Illustrator में आके कंट्रोल वी करता हूँ। सो हमने अपने इस स्केच को डिज़ाइन करना है इस टेम्पलेट के ऊपर। तो हम इस टेम्पलेट को ग्रुप कर लेते हैं और लेयर्स में जाके इसको लॉक कर लेते हैं। ठीक है, एक और लेयर क्रिएट करते हैं और इसको नाम दे देते हैं जी टेम्पलेट का, और इसको नाम देते हैं जी business card. ठीक है जी। तो अगर मैं चाहता हूँ कि जो मैं लेयर्स नहीं क्रिएट करूँ वो business card में ऐड हों, तो इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद अपनी लेयर्स को ऐड करते हैं। तो सबसे पहले हम नाम ऐड करते हैं। तो मैं टेक्स्ट को ले रहा हूँ, let's go with the black colour. ठीक है, यहाँ पे क्लिक करते हैं और write the name John Mango. ठीक है, करेक्टर में जाके यहाँ पे हम लोग पॉपिंस चूज़ कर लेते हैं जो कि हमने अपने कोटेशन डिज़ाइन वाले प्रोजेक्ट में भी यूज़ किया था। So I am go with I am going with Poppins bold. इसका साइज़ हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं and let's write the name. ठीक है जी। इसके बाद हम अपनी बाकी इन्फॉर्मेशन को लिखते हैं और उसके बाद अपने कंटेंट को ऑर्गेनाइज करते हैं। सो, इसको हम रेगुलर करते हैं और यहाँ पे उसका जो टाइटल है, जॉब टाइटल, वो लिखते हैं जी जनरल फ्रूटो। ठीक है, हमने डिसाइड किया था हम इसको वर्टिकल लिखेंगे। अच्छा, इसको वर्टिकल करने के लिए the way is very simple. मैं अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस कर रहा हूँ और अगर मैं इसके कॉर्नर्स के ऊपर आऊँ तो ये आपको एक राउंडेड आर्क नज़र आ रही है। सो मैं इसको यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और शिफ्ट को प्रेस करके मैं इसको रोटेट करता हूँ। सो ये इसने 45 पे रोटेट कर दिया और ये उसने 90 पे कर दिया। ठीक है, इसके बाद मैं इसको उठा के फ़िलहाल यहाँ पे लिख लेता हूँ। इसके बाद हम वापस आते हैं, हमें मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहिए तो जी उसका फ़ोन नंबर आएगा। So let's go with a dummy phone number three double zero eight eight seven seven zero zero zero.
ठीक है जी। सो पाकिस्तानी मोबाइल नंबर्स, इसके बाद हम इसका यहाँ पे एड्रेस लिख लेते हैं, that is, I do not remember it but let's give it a name as thirty two A Mango Market, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास आएगी इसकी website, that is W W W dot Mango Market dot com, I guess यही नाम था इसका। सो इसको हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, अगर मैं इस टेक्स्ट के साइज़ को देखूँ दैट इज़ 7.127। तो एक चीज़ ख़ास ख्याल रखने वाली है यहाँ पे, जब business card design करते हुए हम टेक्स्ट को साइज़ देते हैं, that is the minimum size should be 8 points. 8 point से कम साइज़ नहीं होना चाहिए, बिकॉज उसकी जो रीडेबिलिटी है, जो क्लैरिटी है उसको पढ़ने के अंदर, वो फिर मुश्किल में आ जाती है और it's not easy for everyone to read the content. तो कोशिश करें कि एटलीस्ट मिनिमम से मिनिमम 8 पॉइंट्स से कम आपके फ़ॉन्ट का साइज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। तो हमने 8 पॉइंट सेट कर लिया। इसके बाद वी डिसाइडेड कि हम लोग यहाँ पे एक रेक्टेंगल प्लेस करेंगे और उसको एक कलर असाइन करेंगे। तो फ़िलहाल हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं, इसको एक साइज़ दे देते हैं, ठीक है। हेक्स कोड वापस आके देखते हैं, हेक्स कोड हमारा क्या था रिक्वायरमेंट्स के अंदर। सो इस हेक्स कोड को यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, वापस आते हैं। तो वही हेक्स कोड इसको असाइन करने के लिए the way is very simple. मैंने अपनी शेप को सेलेक्ट किया, मैं अपने कलर्स वाले पैनल के अंदर आया और यहाँ पे फिल पे डबल क्लिक किया और अभी तक हम अपने सर्कल को रोटेट करते थे अपने इस बॉक्स के अंदर। तो उसके बाद अगर आपने हेक्स कोड कॉपी करना है, पेस्ट करना है, तो आप कंट्रोल वी करें and we are good to go, ठीक है जी। तो लेयर्स पैनल में जाके इस टेम्पलेट को फ़िलहाल हाइड कर लेते हैं और ये जो रेक्टेंगल है इस लेयर को सबसे पीछे ले जाते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये अभी तक ये रिजल्ट्स हैं।
आ, ये जो पर हमारे पास जॉन मैंगो है, let's move it like this. इसका साइज़ हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है जी। बिटवीन द लाइंस हम स्पेसिंग कम करना चाहते हैं, सो मैंने इस कंटेंट को, इस टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, करेक्टर वाले पैनल में गया और यहाँ से बिटवीन द लाइन स्पेसिंग हम रिड्यूस कर लेते हैं, ठीक है। Set it as 22, so 22 is good. Size इसका मज़ीद थोड़ा सा बड़ा करते हैं और मज़ीद इसकी स्पेसिंग एडजस्ट करके देखते हैं। सो 23 इज़ गुड, ठीक है। और अगर हम दोबारा से अपने टेम्पलेट की लेयर को विजिबल करें, सो एक चीज़ का हमने ख़ास ख्याल रखना है कि हमारा जो कंटेंट है वो इस सेफ्टी लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। सो हमारा ये सेफ्टी लाइन के अंदर ही है। दोबारा लेयर्स में जाते हैं, इसको हाइड कर लेते हैं, ठीक है जी। इसके बाद हम आ, अपने इस कंटेंट को एडजस्ट करते हैं कुछ यहाँ पे, और अपने इस कंटेंट को एडजस्ट करते हैं कुछ इधर। सो, इसके साथ प्ले करके देखते हैं जी ज़रा। मैंगो मार्केट डॉट कॉम और mango market. I do not remember the website, so yes, the website is Super Mango. ठीक है जी, ये हमारे पास कंटेंट आ गया जिसका minimum size at least eight points होना चाहिए, आप इससे ज़्यादा भी जा सकते हैं। तो let's make them a little bold, ठीक है जी। और इसके बाद हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे हमने अपने स्केच के अंदर कुछ आर्ट वर्क प्रेजेंट किया था। स्केच हमारा गायब हो गया यहाँ से। सो आर्ट वर्क क्रिएट करते हैं। मैं यहाँ से एक लाइन टूल ले रहा हूँ। अभी तक हमने लाइन टूल यूज़ नहीं किया था, but it's very simple to use. मैं लाइन टूल ले रहा हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक करके ड्रैग करता हूँ, और अगर मैं अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस कर लूँ तो ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेगा, ठीक है, 45 के एंगल पे। और this is going to be an horizontal line and this is going to be a vertical line. So एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करते हैं, इसको एक स्ट्रोक असाइन करते हैं, और फिर हम यहाँ पे इफेक्ट्स मेन्यू में जाके इसको डिस्टॉर्ट करते हैं, और डिस्टॉर्ट में जाके इसको जिगजैग मैनर में डिस्प्ले करते हैं। So let's display it as लाइक दिस। इसको ओके करते हैं। इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा छोटा करते हैं, it's a very large in size. अब मैं दोबारा से इसकी zigzag वाली प्रॉपर्टीज़ को चेंज करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अपीयरेंस वाले प्रॉपर्टीज़ पैनल में जाऊँगा। मैंने इसको सेलेक्ट किया और अपीयरेंस वाले प्रॉपर्टीज़ पैनल में गया। इसमें हम zigzag पे दोबारा क्लिक करते हैं और let's move it as a little, ठीक है जी, और इसको हम करते हैं जी ओके। इसको यहाँ पे प्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है जी। इसी की एक और कॉपी लेते हैं, ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और उसको ड्रैग करके थोड़ा सा यहाँ पे ले आते हैं, ठीक है। इसका अगर आप स्ट्रोक ज़्यादा करना चाहते हैं तो विंडोज़ में जाएं और यहाँ से जाके स्ट्रोक वाला प्रॉपर्टीज़ पैनल ओपन कर लें। अभी जो इसका वेट है दैट इज़ वन पॉइंट्स, इसका वेट टू करके देखते हैं या इसका वेट यहाँ पे वन पॉइंट फाइव करके देखते हैं, ठीक है, वन पॉइंट फाइव लुक्स गुड। तो दोबारा से अपना टेम्पलेट ओपन करते हैं, उसको विजिबल करते हैं और लेट्स सी कि हम लोग we are within the safety lines. इसको थोड़ा सा मज़ीद एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है, और अपनी सेफ्टी लाइंस को दोबारा से हाइड करते हैं। सो, इसमें हमने दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट नोटिस की डिज़ाइन करते हुए। एक तो सेफ्टी लाइन का बड़ा ख़ास ख्याल रखा कि सेफ्टी लाइन से हमारा कंटेंट बाहर नहीं जाना चाहिए, और दूसरा हमने जिस चीज़ का ख़ास ख्याल रखा that was the size of the font, कि साइज़ हमारा कम से कम एट पॉइंट्स ज़रूर होना चाहिए ताकि उसमें क्लैरिटी आए and that should be very easy to understand. Give it a try, अपने स्केच को कन्वर्ट करें डिज़ाइन के अंदर और इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें। लेयर्स को रीनेम करना ना भूलिएगा, टेम्पलेट की अलग से लेयर बनाएं और अपने business card की अलग से लेयर बनाएं। ज़्यादा अच्छा है कि अगर आप अपनी लेयर्स को रीनेम करें, साथ साथ उनको नाम देते जाएं ताकि आपको पता चले कि कौन सी लेयर क्या काम कर रही है आपके डिज़ाइन के अंदर। So see you in the next lesson. Thank you so much.